नमस्ते सदावत्सल्य मातृभूमि, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबका technical astra में। शुरू करते हैं आज के डिफेंस समाचारों को। दोस्तों पहली खबर चाइना की हिमाकत को लेकर आ रही है। दरअसल चीन अब अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है। बता दें कि चीन ने भारत को उकसाने वाली कार्रवाई की है। दरअसल ये बात है जून के आखिरी हफ्ते की, जब चीन ने भारत को उकसाने वाली कार्रवाई को अंजाम देते हुए भारतीय हवाई सीमा का उल्लंघन करने की कोशिश की है। चीन के फाइटर जेट्स ने पूर्वी लद्दाख में तैनात भारतीय जवानों के बेहद करीब से उड़ान भरने की हिमाकत की है। इस घटना पर भारतीय वायुसेना की ओर से कड़ी आपत्ति भी दर्ज कराई गई थी। बता दें कि चीनी वायुसेना की ओर से भारत को डराने के लिए इस घटना को ऐसे समय पर अंजाम दिया गया है जब चीनी वायुसेना पूर्वी लद्दाख से जुड़े बॉर्डर पर सैन्य अभ्यासों में जुटी है। चीनी वायुसेना की ओर से इस अभ्यास के दौरान कई फाइटर जेट्स और एस फोर हंड्रेड जैसे एयर डिफेंस सिस्टम का भी इस्तेमाल किया जा रहा है। जानकारी के मुताबिक चीन की ओर से इस घटना को जून के आखिरी हफ्ते में सुबह करीबन चार बजे अंजाम दिया गया था। उस वक्त भारतीय सीमा पर तैनात जवान थे, उन्होंने पूर्वी लद्दाख सीमा पर चीन के फाइटर जेट्स को गुजरते हुए देखा था। बता दें कि जवानों के साथ बॉर्डर पर तैनात रडार भी चीनी विमानों की उड़ान की आवाजाही दर्ज कर रहे थे। बता दें कि एयर स्पेस में चीनी लड़ाकू विमान के दखल के बाद भारतीय वायुसेना ने स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स के तहत जरूरी कदम भी उठाए हैं। और ये नहीं दोस्तों, इसके अलावा कल एस जयशंकर की वांग यी से बातचीत भी हुई है। वहां तो बड़ा खुश खुश नजर आ रहा था वांग यी, लेकिन आप समझ सकते हैं कि चीन पीछे से चाकू मारने वाला देश है, इसीलिए सतर्क रहने की जरूरत है। अगर वो हमारे एयर स्पेस का उल्लंघन करता है तो भारत को भी डेफिनेटली ये काम करना चाहिए, अदरवाइज चाइना को बार बार मौके देने अच्छे नहीं होंगे। दोस्तों अगली खबर की बात करते हैं तो वो HAL और सैफरान को लेकर आ रही है। HAL और सैफरान ने हेलीकॉप्टर इंजन तैयार करने के लिए एक नया संयुक्त उद्यम बनाने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। हालांकि इसमें अपडेट आना अभी बाकी है। फिलहाल HAL की तरफ से खबर सामने आई है। दोस्तों अगली खबर की बात करते हैं तो वो आ रही है फिलीपींस वायुसेना को लेकर। हालांकि दोस्तों अटकलें बहुत सारी लगाई जा रही हैं तेजस को लेकर, लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि फिलीपींस वायुसेना ने अपने बहुभूमिका लड़ाकू जेट टेंडर में लॉकहीड मार्टिन के एफ सोलह और साब के जे एस थर्टी नाइन को शॉर्टलिस्ट किया है। इसका मतलब यह है कि भारत का एल सी ए तेजस सहित अन्य उम्मीदवार अब इस टेंडर से बाहर हो गए हैं। हालांकि अभी इस बात की पुष्टि हम भी नहीं कर सकते हैं क्योंकि खबर तो आती है और जाती है, लेकिन पुष्टि बाद में होती है। बीच में कल मैंने आपको बताया भी था कि यूरेशियन टाइम की एक खबर जिसे कि HAL ने सिरे से खारिज कर दिया था, जिसमें यह कहा गया था कि ऑस्ट्रेलिया भारत के तेजस में कोई इंटरेस्ट नहीं रखता। हालांकि इस तरीके की अफवाहों पर ध्यान देने की हमें जरूरत नहीं है जब तक आधिकारिक बयान हमारे पास नहीं आ जाते हैं, लेकिन फिर भी खबर तो खबर है, बतानी जरूरी है। बता दें कि जून के महीने में ही फिलीपींस एयरफोर्स ने कहा कि उसे केवल दो प्रस्ताव मिले हैं, अमेरिका और स्वीडन से। इसके अलावा यह कहा जा रहा है कि फिलीपींस लॉकहीड मार्टिन के पुराने संस्करण को चुन सकती है एफ सोलह के, क्योंकि जो नया वर्जन है वो काफी महंगा है, जो कि इनके बजट से बाहर होगा। लेकिन ऐसा कहा जा रहा है कि इन फाइटर जेट्स को अपडेट किया जा सकता है। देखते हैं इसका अपडेट क्या आता है, आधिकारिक बयान क्या आता है भारत की तरफ से, उस पर हमें इंतजार करना होगा। लेकिन फिलहाल तो यही कहा जा रहा है कि फिलीपींस ने, यानी कि फिलीपींस की एयरफोर्स ने एफ सोलह और ग्रिपेन फाइटर जेट पर दाव लगाया है और उन्हें शॉर्टलिस्ट किया है। आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं।
दोस्तों, अगली खबर भारतीय सेना को लेकर आ रही है। भारतीय सेना चाह रही है कि जो उनके सिग्नल के अधिकारी हैं उन्हें और ज्यादा ट्रेन किया जाए, जिसके लिए उन्हें एक छोटा सैटेलाइट चाहिए होगा। दरअसल अंतरिक्ष के सैन्य उपयोग में चल रही प्रगति को ध्यान में रखते हुए सेना अब मध्य प्रदेश के military college of telecommunication engineering में कोर ऑफ सिग्नल से अपने छात्रों को प्रशिक्षित करने के लिए एक छोटा संचार उपग्रह चाहती है। सेना के अनुसार भारतीय कंपनियों को संचार सैटेलाइट के डिजाइन, विकास और निर्माण के लिए आरएफआई भी जारी कर दिया गया है, जिसे ISRO के पीएसएलवी द्वारा लॉन्च किया जाएगा। बता दें कि संचार सैटेलाइट्स का इस्तेमाल भारतीय सेना सहित उन्नत सेनाओं के द्वारा सर्वव्यापी संचार कवरेज प्रदान करने के लिए किया जाता है, जिसमें दूरस्थ स्थानों को भी शामिल किया जाता है। बता दें कि सेना की इस छोटे सैटेलाइट की परियोजना में सैटेलाइट लिंक योजना, सैटेलाइट डिजाइन, संचार पेलोड डिजाइन, निर्माण, संयोग और उपग्रह के विद्युत और यांत्रिक प्रणालियों का परीक्षण भी शामिल होगा। वहीं ISRO की तरफ से कहा जा रहा है कि इसमें एक अर्थ स्टेशन की स्थापना और संचालन और सैटेलाइट तक पहुंच, निगरानी और नियंत्रण भी शामिल होगा, ताकि ये सुनिश्चित किया जा सके कि हमारे पास भविष्य के लिए सैटेलाइट संचार की योजना बनाने और उपलब्ध कराने के लिए प्रशिक्षित जनशक्ति का एक पूल भी उपलब्ध है। बता दें कि सशस्त्र बलों के पास नौसेना के लिए जी सैट सेवन और Indian Air Force के लिए जी सैट सेवन ए जैसे कुछ डेडिकेटेड सैटेलाइट्स हैं। रक्षा मंत्रालय ने पिछले साल नवंबर में Indian Air Force के लिए G sat seven C satellite launch करने के लिए दो हज़ार दो सौ छत्तीस करोड़ रुपए की परियोजना को मंजूरी दे दी थी, जबकि इस साल मार्च में सेना के लिए जी सैट सेवन बी सैटेलाइट के लिए चार हज़ार छह सौ करोड़ रुपए की परियोजना को भी मंजूरी दे दी थी। दोस्तों, अगली खबर भारतीय नौसेना से आ रही है। दरअसल 110 किलोमीटर रेंज वाली Astra M K one air to air missile को अब भारतीय नौसेना के MIG-29k में लगाया जाएगा, जिसे इस साल के अंत में लगा दिया जाएगा। बता दें कि HAL इस प्रोग्राम का इंचार्ज है और इनका इंटीग्रेशन का काम शुरू हो गया है। इसके लिए कैट बेस्ड सिमुलेशन का इस्तेमाल किया जा रहा है इनकैरेज और सेपरेशन सिमुलेशन के लिए, ताकि वास्तविक ट्रायल से पहले इसका इस्तेमाल किया जा सके। वहीं तेजस एम के वन अपना कैरेज और सेपरेशन ट्रायल पूरा कर चुका है और जल्द ही तेजस फाइटर जेट से इस मिसाइल का टेस्ट किया जाएगा। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ, जो कि कल्याणी ग्रुप को लेकर आ रही है। दोस्तों, कल्याणी ग्रुप ने एक प्रदर्शनी में अपने स्वदेशी रूप से तैयार उत्पादों को प्रदर्शित किया, जिसमें e cars, unmanned ground vehicles, Bharat 150 multirotor, variable mission drone, acoustic warning device for mobile application, JVPC 5.5 six into thirty M M carbine, जिसे कि DRDO ने बनाया और कल्याणी ग्रुप इसे तैयार करती है। इसके अलावा 1.5 किलोमीटर रेंज वाली T five thousand sniper rifle, नई five point five six by forty five M M advance carbine, dual technology mine detector और गरुड़ा 105 V two mobile weapon station इसमें दिखाया गया है। दोस्तों, यही नहीं, इस प्रदर्शनी में कल्याणी ग्रुप ने DRDO के द्वारा बनाई गई 120 M M fin stabilised armour piercing discarding sabot mark two ammunition को भी प्रदर्शित किया है, जो कि अर्जुन टैंक के लिए है। और ये दोस्तों पहली बार है जब किसी प्राइवेट सेक्टर की फर्म ने इस तरीके के एमुनिशन को DRDO के साथ मिलकर तैयार किया है।
दोस्तों, अगली खबर की बात करते हैं तो वो HAL को लेकर आ रही है। HAL के चेयरमैन आर माधवन जी ने कहा कि तेजस लाइट कॉम्बैक्ट एयरक्राफ्ट में किसी भी तरीके के रशियन पार्ट्स का इस्तेमाल नहीं होगा। सिर्फ केवल एक ही पार्ट है जो कि यूक्रेन से आता है और जिसका अल्टरनेटिव जल्द ही तैयार कर लिया जाएगा भारत में। साथ ही इससे तेजस की प्रोडक्शन लाइन पर कोई प्रभाव भी नहीं पड़ेगा। चेयरमैन जी ने कहा कि तेजस एम के वन ए की डिलीवरी 2024 से शुरू होगी और 2030 में ये पूरी हो जाएगी। आगे उन्होंने बताया कि इसका जो 5% लाभ होगा उसका इस्तेमाल डिजाइन और स्वदेशीकरण पर लगाया जाएगा, जिससे कि जो पार्ट बाहर से आते हैं उन्हें भी स्वदेशी रूप से तैयार किया जा सके। साथ ही उन्होंने बताया कि वियतनाम, फिलीपींस और इजिप्ट को भी उन्होंने तेजस का ऑफर किया है और इजिप्ट को तो तेजस के लिए लोकल प्रोडक्शन की भी ऑफर की गई है। साथ ही भारत मिडिल ईस्ट और नॉर्थ अफ्रीकन कंट्री से भी ऑर्डर लेना चाहती है। भले ही वो लोग कम संख्या में फाइटर जेट्स लेंगे, लेकिन HAL अपनी अप्रोच जारी रखेगा। इसके अलावा HAL के चेयरमैन ने कहा कि इजिप्ट की फैसिलिटी इस रीजन में सारी मांगों को पूरा करेगी। दोस्तों, अगली खबर भारतीय नौसेना को लेकर आ रही है। दरअसल राफेल, मरीन और एफ ए एटीन सुपर हॉर्नेट दोनों के दोनों अपनी क्षमताओं को प्रदर्शित कर चुके हैं गोवा में। अब रिपोर्ट्स में यह कहा जा रहा है कि भारतीय नौसेना नए डेक बेस्ड जो फाइटर जेट्स हैं उनके बारे में घोषणा अगले दो महीनों के अंदर कर सकती है। बता दें कि फ्रांस और अमेरिका के जो मैन्युफैक्चरर्स हैं दोनों इस बात का दावा कर रहे हैं कि वो इस कॉम्पिटिशन में आगे हैं। वहीं भारतीय नौसेना का इतिहास हमेशा से यही रहा है कि उन्होंने वही एयरक्राफ्ट चुना है जो कि भारतीय वायुसेना में भी शामिल रहे, लेकिन इस बार ऐसा नहीं होने वाला है। भारतीय नौसेना का मानना है कि वे उन्हीं एयरक्राफ्ट को चुनेगी जो कि भारतीय नौसेना की ऑपरेशनल जरूरतों को पूरा करते हैं। अगली खबर DRDO को लेकर आ रही है। दोस्तों, DRDO की electronics and radar development establishment ने एक टेंडर रिलीज किया है जो कि realisation of foldable mobile radar hardware के लिए, जिसे कि इंडस्ट्री पार्टनर के साथ मिलकर तैयार किया जाएगा। साथ ही DRDO ने कहा कि जो भी पार्टनर इसके लिए चुना जाएगा उसके पास इस तरीके के सिस्टम को डेवलपमेंट और क्वालिफिकेशन असेंबली, इसके अलावा foldable mobile radar hardware integration की सुविधा होनी चाहिए, जिसमें कि rail electronics, containerise power and cooling system और दूसरे सब सिस्टम भी वे तैयार कर सके। इसके अलावा ये six into six high mobility vehicle पर माउंट होना चाहिए। कहा जा रहा है कि फोल्डेबल का जो एंटीना है वो पंद्रह मीटर लंबा हो सकता है। दोस्तों, अगली खबर मझगांव डॉक लिमिटेड को लेकर आ रही है। मझगांव डॉक लिमिटेड ने एक एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट जारी किया है अंडर वाटर प्लेटफॉर्म के डिजाइन, डेवलपमेंट और प्रोपेलर की आपूर्ति के लिए, जो कि भारतीय कंपनियों के लिए। बता दें कि हिस्सा लेने वाली कंपनी के पास इसको तैयार करने की क्षमता होनी चाहिए, इसके अलावा टेस्ट करने की फैसिलिटी होनी चाहिए और प्रोपेलर और शाफ्टिंग सिस्टम को सप्लाई करने की भी क्षमता होनी चाहिए। बता दें कि प्रोपेलर का जो डायमीटर है वो तीन मीटर का होगा और शाफ्टिंग सिस्टम जो कि अंडर वाटर प्लेटफॉर्म के लिए तैयार किया जाएगा उसका डिजाइन ऐसा होना चाहिए कि वो गहरे पानी में और सरफेस ऑपरेशन में ऑपरेट किया जा सकता हो। दोस्तों, अगली खबर भी चाइना को लेकर आ रही है। दोस्तों, एलएसी पर तैनात भारतीय सेना के जवानों को रेडियो कम्युनिकेशन में काफी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। ऐसा इसीलिए क्योंकि चाइना ने अपनी तरफ सीमावर्ती इलाकों में अब फाइव जी नेटवर्क को शुरू कर दिया है। एक रिपोर्ट के मुताबिक चीन ने एलएसी के अपनी तरफ जिस फाइव जी का इस्तेमाल शुरू किया है, उसकी वजह से भारतीय सेना के कम्युनिकेशन डिवाइस में अजीब सी तेज आवाज सुनाई देती है। इसकी वजह से भारत के अधिकारियों पर अब दबाव बढ़ गया है कि वे इस समस्या से निपटने के लिए समाधान खोजें। वहीं DRDO को इस उभरती हुई समस्या के बारे में अवगत करा दिया गया है। अब यह कहा जा रहा है कि भारत इसके लिए एक नई सैटेलाइट लॉन्च कर सकता है जिसका इस्तेमाल भारतीय सेना करेगी। ये के बैंड फ्रिक्वेंसी का इस्तेमाल करने में मदद करेगी। ये फ्रिक्वेंसी आम जनता के लिए या कमर्शियल इस्तेमाल के लिए खुली नहीं होगी। साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि इसे केवल रक्षा बलों और रेडियो एस्ट्रोनॉमी के लिए इस्तेमाल किया जाएगा और इसे अलग से रखा जाएगा। हालांकि दोस्तों अभी भी सीमावर्ती इलाकों में नेटवर्क के हालात काफ़ी खराब हैं और ये गौर करने वाली बात यह भी है कि चीन ने एलएसी पर 5G की शुरुआत कर दी है, तो वहीं भारत की तरफ से सीमा से लगे इलाकों में मोबाइल नेटवर्क तक की भी काफ़ी कमी है। ऐसे में टेंशन वाली बात है। तो दोस्तों ये थे अभी तक के टॉप डिफेंस और स्पेस अपडेट। वीडियो के सामने कोई प्रश्न, जवाब या आपका कोई सवाल है कमेंट सेक्शन में लेकर जरूर पूछ सकते हैं। मिलता हूं नई वीडियो के साथ। चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।